भाई ज़्यादा कमा सकते हैं जिसके इनकम के स्रोत हो रहे हैं सौ परसेंट, या तो कोई प्राइवेट नौकरी कर रहा या सरकारी कर रहा या बाहर विदेश में काम कर रहा या भाई वो कुछ भी। एक तो आपको ज़मीन को ठेके पे नहीं देनी और आपकी ये डोल डाल काटने वाला मैटर भी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जब आप इसे अपनी खेती में लगा लोगे तो आपको इससे मोहब्बत हो जाएगी। हेलो नमस्कार दोस्तों, MOHIT TOMAR POPLAR KISAN YouTube channel में आपका स्वागत है। और किसान भाइयों, आज हम आपको एक ऐसी खेती बता रहे कि जो आदमी सरकारी नौकरी कर रहे या बाहर बिजनेस कर रहे या प्राइवेट नौकरी कर रहे या कोई भी रोजगार कर रहे बाहर, और उनके पास गाँव में ज़मीनें हैं और ज़मीन में भाई बहुत बड़ी समस्या आ रही लेबर की, और अगर लेबर की भी ना हो तो भाई उनका टाइम नहीं लग पाता कि गाँव में आके उसमें कुछ खेती में करवा दे, तो उनका सबसे बड़ा सिर का दर्द बन जाए कि इसे ज़मीन को ठेके पर दें या इसे खुद करें। इसे लेके बहुत बड़ी परेशानी रहा। देखो हमें सब पता है, जो भी हमारे मिलने चिलने वाले बेचारे नौकरी कर रहे तो उनके सिर में दर्द होगा कि यार ये जो हमारी ज़मीन है इसे हम ठेके पर दें या इसमें गन्ना बो या गेहूँ बो या धान लगाओ, कोई सी भी फसल लगाओ, तो उनका सारा ध्यान ऐसी चीज़ में पड़ा रहा है। वे अपना ये मान के चलो नौकरी भी सही ढंग से कर नहीं पाते, वे परेशान से रहो जा कि यार वहाँ ज़मीन पड़ी, छुट्टी मिली तो वहाँ जाके पानी चला रहे या स्प्रे कर रहे। तो आज इसी बारे में बात करेंगे और वीडियो को पूरा देखिए किसान भाइयों। अगर आपको बात अच्छी लगे या सहमत हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो किसान भाइयों, या पॉपुलर की जो खेती है या उनके लिए ये मान के चलो एक तरह का फंड है जो बाहर नौकरी कर रहे हैं। देखो मेरे पास फ़ोन आ रहे जो भाई आर्मी में भी जॉब करते थे या आर्मी में कर भी रहे हैं या दिल्ली पुलिस में भी कर रहे थे या दिल्ली पुलिस से रिटायर हो गए, तो वो इसे मॉडल को अपनाना चाह रहे, पॉपुलर के मॉडल को, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा पता नहीं क्यों कि भाई ये फ़ायदे का सौदा, और लगना भी बात सही है मेरे भाई, लेबर की बहुत बड़ी समस्या आ गई, तो उनकी बात से मैं भी सहमत हूँ, हमें भी भाई फ़ायदे का सौदा लग रही है, घाटे का सौदा बिल्कुल नहीं है। तो उनके भी फ़ोन आ जा भाई कि भाई हम इसे मॉडल को अपनाएँ ना, या ना अपनाएँ, तो भाई इस मॉडल को आप अपनाओ। यो जो आदमी बाहर कोई भी रोजगार कर रहा या कोई भी अपना कारोबार कर रहा जिसकी इनकम खेती से अलग आ रही, वो चाहे किसी भी तरह आ रही, या तो सरकारी नौकरी के द्वारा आ रही या किसी ठेकेदारी के द्वारा आ रही या भाई कोई प्राइवेट जॉब कर रहा उसके द्वारा आ रही, मतलब कोई भी इनकम के स्रोत खेती से अलग है और उनका गाँव में आना होता नहीं। गाँव में आना होता है आठ दिन में, पंद्रह दिन में या एक महीने में। उसके लिए बेस्ट मॉडल है मेरे भैया। जो आदमी भी बाहर की इनकम ले रहा है उसके लिए बेस्ट मॉडल है। इतना पैसा बाहर रह के आप किसी भी खेती से कमा नहीं सकते, हम इस चीज़ की गारंटी ले रहे हैं मेरे भाई, पूरी गारंटी लेंगे। कुछ भाई विदेश भी रह रहे तो उनके लिए भी बहुत बड़ी परेशानी आ रही कि भाई विदेश गए हम, अब अगर अगर ठेके पर ज़मीन दे तो ठेकेदार हमारी ज़मीन को ख़राब कर देगा।
ज़मीन को ख़राब कर देगा भाई, बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड का यूज़ हो रहा। और भाई उनके समस्या हो जाए यार, ठेके पर नहीं ले रहा कोई, इसमें क्या वो होगा, क्या नहीं, उनके लिए भी बेस्ट मॉडल है मेरे भाई। और एक सबसे बड़ी बात है, अगर आप पॉपुलर लगा लोगे तो जो भी आप जब भी कटवाओगे, आपकी धरती की उपजाऊ क्षमता इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि बहुत ज़्यादा। अगर आप गन्ना या गेहूँ बोओगे, अगर उसमें देसी खाद नहीं गिरने के, देसी खाद अब ख़त्म हो लिया मेरे भाई। सबसे मेन कारण है देसी खाद का। देसी खाद खत्म हो ख़त्म हो लिया तो ये मान के चलो इसकी उपजाऊ क्षमता ख़त्म होती जा रही। और ये ऐसा है इसमें से क्योंकि पत्ते गिरते हैं, ये देखो जितने पत्ते गिर रहे हैं सब कंपोस्ट का काम कर रहे हैं, सब खाद बन जाएगा मेरे भाई। तो आपका खेत इतना ताकतवर हो जाएगा, इतना ज़्यादा ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा तो उसे कभी भी देसी खाद की भी ज़रूरत पड़ने की नहीं मेरे भाई। तो मैं आपको बताऊँ, ये अगर मॉडल आप अपनाओगे जो आदमी बाहर काम कर रहे तो वो इस चीज़ से कैसे पैसा कमाओगे मैं बताऊँ। देखो ये है एक तरह का फंड मान लो, या आप ये मान के चलो भाई जो जब रिटायरमेंट आओ उसके बाद आदमी को क्या है कि भाई इसका तो बहुत बड़े पैसे आ गए, पंद्रह बीस तीस लाख रुपए जो भी फंड मिलता है भाई, उसी रूप में ये भी काम करता है। हम आज को आप बताएँगे कि ये काम कैसे करता है। देखो वीडियो लंबी हो जाएगी लेकिन जानकारी आपको मिलेगी ऐसी कि आप भाई कहोगे कि भाई की बात में सही है। तो भाई देखो अगर आपने इसे दस बीघे से लेकर आदमी के पास पचास बीघे भी है, किसी के पास सौ बीघे भी है, दो सौ बीघे भी है, मैं तो सीधा सा हिसाब दस बीघे का लगा रहा, उसी हिसाब से आदमी फिर जोड़ता रहो हिसाब। भाई अगर दस बीघे भी आपने पॉपुलर लगा दिया और अगर आपने उसे बढ़िया तरह तैयार कर दिया, सही दूरी में सही कलोन आपने लगा दी पॉपुलर की, तो भाई मैं ज़्यादा बड़ी बात तो कह नहीं रहा, लेकिन आप पाँच साल में दस लाख रुपए के पॉपुलर काट लोगे आराम से, पाँच साल में। और अगर मंदा आ जा, बहुत आदमियों को लेके है कि भाई सन 2024 या 25 में मंदा होगा तो क्या होगा। अगर भाई आप बाहर से इनकम कर रहे, सरकारी नौकरी कर रहे या कुछ भी कारोबार कर रहे, बाहर की इनकम है, तो आपके लिए इससे बेस्ट ऑप्शन कुछ नहीं। क्योंकि अगर मंदा भी आओगा, दो या चार साल मंदा रहने के बाद वो तेज आ जाएगा, मंदा नहीं रहने का हमेशा। तो हमेशा मंदा नहीं रहने का तो आपको फ़ायदा होगा। फिर आपका दस बीघे ज़मीन बीस लाख रुपए की इनकम देगी आपकी, बीस लाख रुपए की इनकम देगी ज़मीन। वो वो कैसे देगी? क्योंकि जब दस साल हो जाएंगे आपके पेड़ में डबल वेट हो जाएगा। कितना वेट हो जाएगा? डबल। डबल वेट जब आपके बाग में हो जाएगा तो भाई आपको प्रॉफिट होगा और वो आपका रिफंड हो जाएगा, वो फंड मिलेगा आपको दस साल के बाद। अगर मंदा आए, अन्य आपको पाँच साल में मिल जाएगा भाई फंड। दस लाख रुपए या बीस लाख रुपए इकट्ठे आना वो बहुत बड़ी बात है मेरे भाई। जो नवे रोशनी के लुंडे या जो नवे वे तो नहीं सोच रहे दस लाख रुपए भाई ऐसे कमाए जा कुछ नहीं, पर दस लाख रुपए भी आज भाई अपने आप में बहुत बड़ा वो है, क्योंकि खर्चे इतने बढ़ गए कि कट्ठे पैसे आ नहीं सकते बिल्कुल भी। इस चीज़ से तो आप सोच लो। देखो नौकरी कर रहे या कारोबार कर रहे, वो भी ये सोच रहे कि भाई इनकम हमारी कहीं और से आ जा, इसमें हमारे खर्चे इतने बढ़ गए कि भाई हमें मज़ा नहीं आ पा रहा। बिल्कुल भी, क्योंकि भाई खर्चे बढ़ते जा रहे। तो सब भाई ऐसी जैसी आमदनी होना शुरू हो जाए, ऐसे खर्चा हो जा। बाहर बालक भी पढ़ रहे भाई, हरी बीमारी भी रहा। देखो समस्याएँ हैं, जो नौकरी कर रहा है, जो खेती कर रहा, वो तो ये सोच रहा कि खेती वाले, जो नौकरी कर रहा है तो सोच रहा है कि खेती वाले पे पैसा ज़्यादा, और जो खेती कर रहा वो ये सोच रहा कि नौकरी वाले पे पैसा ज़्यादा। लेकिन भाई पैसा कोई से भाई पे भी ज़्यादा नहीं, ये खर्चे इतने बढ़ गए कि पैसा इतना नहीं है कि भाई जितना दिख रहा। भाई नौकरी वालों के भी बहुत खर्चे, और खेती वालों का तो और भी बुरा हाल है, सच बताऊँ। नौकरी वालों के ये मान के चलो महीने में आ तो रहे, पर इसमें तो आते नहीं भाई, खेती में इसका इतना डामाडोल चल रहा, बहुत ज़्यादा डामाडोल चल रहा मेरे भाई। तो भाई आपको अगर पाँच साल आप अच्छी क्लोन लगा लो दस दस बीघे में तो आपको पाँच साल बाद तो भाई मिल जाएँगे, अगर भाव ठीक रहता है तो दस लाख रुपए। वही अगर आपके पास पचास बीघे धरती है तो आपको पचास लाख रुपए मिल जाएँगे पाँच साल के बाद। और अगर आपके पास तीस बीघे धरती है, आपको तीस लाख मिल जाएँगे। अगर आपके पास सौ बीघा ज़मीन है तो भाई आपको सौ लाख रुपए भी मिल सकते हैं। ये पॉपुलर की खेती ऐसी है। तो इसको मैं आपको एवरेज बता दिया। और अगर मंदा भी आ जाए, जो बाहर इनकम कर रहे हैं वो इसे रोक सकते हैं और इसका अच्छा फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि वो इस पर खालिश निर्धारित नहीं है मेरे भाई। जैसे गन्ने वाले या ये सब भाई, उनके खर्चे भी इसमें ही है। और ये मान के चलो ब्याह शादी भी इसमें ही है, अपना भात भी है या कुछ भी भाई, हरी बीमारी भी इसमें ही, सारे खर्चे इस खेती से उठ रहे। तो भाई वे तो रोक नहीं पाते। इसीलिए मैं कहता हूँ भाई जो खेती पे है उसके लिए बहुत बड़ा वो करना पड़ेगा, उन्हें कुर्बानी देनी पड़ेगी, अपने खर्चे कम करने पड़ेंगे, जब भी आप पॉपुलर से फ़ायदा उठाओगे, नहीं फ़ायदा नहीं उठा पाने के। तो भाई जो आप आदमी बाहर जॉब कर रहा है उसके लिए बेस्ट मॉडल है। और एक मेन बात हो रहा है, अगर आपने आम का बाग लगा दिया या ये मान के चलो अमरूद का लगा दिया, तो वो इतनी जल्दी पैसा आपको रिफंड नहीं करने का। और ये जैसे मोहरनी के पेड़ चल रहे हैं, कोई चंदन का भाई झूठ बोल रहे हैं, मैं इस पर भी वीडियो बनाऊँगा, बिल्कुल झूठ बोल रहे कि चंदन का पेड़ पचास लाख का बिक जाएगा या बीस लाख का। भाई मेरी ज़मीन ले लो, जो भाई कह रहा ना मेरी ज़मीन ले लो और मुझे ज़्यादा नहीं, आप अगर पचास लाख का पेड़ बता रहे हो, आप, आप मेरे पेड़ को सोरे को बस पचास, पचास हज़ार का ही कटवा दो। झूठ बोल रहे, किसानों को भ्रमित कर रहे, किसानों का शोषण करना चाह रहे, पता नहीं क्यों। एक मोहरनी का पेड़ है कि भाई बहुत ज़्यादा इसकी डिमांड है, अब बहुत ज़्यादा रेटों में जा, भाई झूठ बोल रहे बिल्कुल। एक पॉपुलर सफेदा लिप्टिस यही ऐसी है जिनकी मंडियां भी हैं और इनके ये मान के चलो डिमांड भी है। यही किसान के हक की ये मान के चलो पेड़ है। अन्य भाई और पेड़ में तो झूठ बोल रहे बहुत ज़्यादा। सागौन का पेड़ है, बहुत लंबा टाइम लगो भाई तैयार होने में। ऐसे ही तैयार नहीं होता, टाइम लगो उसमें। फूंक फूंक मार से तैयार नहीं होता। सागौन का पेड़ भी वो आदमी लगा है जिस, जिसे खुद नहीं काटना, अपने बच्चों के लिए छोड़ना। मतलब बच्चे काटेंगे उसे पंद्रह बीस साल बाद। पंद्रह बीस साल से पहले सागौन भी नहीं होता। पॉपुलर की लकड़ी एक ऐसी है, ऐसा पेड़ है जो पाँच साल में तैयार हो जाता है भाई, अगर आपकी अच्छी देखभाल है और आपको दो रुपये अच्छे बन सकते हैं, इसमें कोई भी समस्या नहीं है। तो मैं आपको बताऊँ, जो अब नौकरी करके आए बेचारे आर्मी से या किसी भी चीज़ से, पुलिस से तो भाई वो इसमें फावड़ा नहीं चला सकते या छोल नहीं सकते, लेबर की समस्या है, लेकिन वो इस मॉडल को अपना के अच्छा पैसा कमा सकते हैं। इसमें और भी कुछ नहीं, आपको पानी देना। आप अगर बाहर भी रह रहे किसी सिटी में, अपने गाँव में आओ, अपने मिलने चिलने वालों से मिलो और इसमें पानी दे दो भाई, अपना थोड़ा बहुत खाद पानी घेर दो तो उसमें ये बहुत बेहतरीन हो जा, कोई समस्या इसमें आती नहीं, सच बताऊँ तो किसी भी प्रकार की। तो भाई आप इस मॉडल को ज़रूर अपनाओ जो भाई बाहर की इनकम प्राप्त कर रहे हैं। मैं ये, मेरा मेन मकसद ये है वीडियो बनाने का भी और चैनल बनाने का भी। भाई ये बहुत अच्छी खेती है, हम कर रहे, मुझे इसमें किसी से लेना कुछ नहीं देना कुछ नहीं। अगर आप भी इस मॉडल को अपनाओगे और सही दिशा में इसे लगाओगे और सही वैरायटी लगाओगे तो आपको प्रॉफिट होगा ज़रूर। ये नहीं है कि सभी आदमी लगा दोगे तो मंदा हो जाएगा या महँगा। देखो सब आदमी तो हर एक काम कर नहीं करते, वो तो देखो मार्केट का हिसाब रहा, कभी मंदा भी हो जा कभी महँगा भी हो जा। सबकी सोच एक जैसी नहीं होती मेरे भाई, किसी को किसी चीज़ में मज़ा आ रहा, किसी को किसी चीज़ में मज़ा आ रहा। मैं आपको ये बाग दिखा दूं, इस बाग की उम्र लगभग ये मान के चलो आठ साल के आसपास हो रही, और ये भाई सरकारी नौकरी करें और इनके बेहतरीन पेड़ खड़े मेरे भाई, बाहर ही रहे ये, बाहर रहते हैं, सरकारी नौकरी करते हैं। आठ साल का पेड़ है और इनका ये मान के चलो छः छः बीघे धरती होगी भाई ये, छः बीघे धरती के इनके भाई करीब करीब ये मान के चलो ग्यारह बारह लाख रुपए दे रहे छः बीघे धरती के। तो भाई इन्हें फंड ही मिल गया, ये बताओ फंड नहीं मिला क्या? पूरा फंड मिल गया। इतने पैसे ये अगर ठेके पर ज़मीन देते जब भी नहीं मिलोते इन्हों, और इसमें अगर ये कोई भी खेती करते जब भी इन्हें इतने पैसे नहीं मिलोते। मैं इनसे आपकी बात भी करवा देता, ये आई नहीं है थोड़ा कैमरे के आगे आने से आदमी कुछ आदमी डरो या शर्माओ मेरे भाई, कहने लगे भाई मैं नहीं बता सकता इस बात को, मैंने चलो कोई बात नहीं। तो मेरा तो मेन मकसद ये है कि भाई आप इस खेती को करो, आपको फ़ायदा होगा अगर आपकी इनकम के स्रोत हो रहे हैं। किसी भी प्रकार कोई नुकसान नहीं है, ना तो इसमें कोई बीमारी है, आपका पेस्टिसाइड का काम बिल्कुल जीरो है। और आपकी लेबर, जो बड़े किसान हैं जो पचास बीघे सौ बीघे दो सौ बीघे तीन सौ बीघे वाले, उनका सबसे बड़ी समस्या बन जा लेबर की, कि भाई लेबर नहीं मिल रही, नौकर नहीं मिल रहे। भाई आप अपने नौकरों के भी पैसे बचा सकते हैं इस खेती में। आप अपने आप अगर पर्याप्त हो या मज़बूत हो पानी चलाने में तो आपको तीन नौकर रखने की कोई ज़रूरत नहीं। आपको पैसा मिलेगा, उन नौकरों के पैसे बचा लो, पेस्टिसाइड के पैसे बचा लो, दो रुपये आपके बन जाएँगे, नुकसान नहीं आने का बिल्कुल भी। थोड़ा सा समझो मेरी बात को, अगर मैं, आप मेरी वीडियो देख रहे तो आपकी ये बताओ मेरी बात में कहीं ना कहीं आपको कुछ सच्चाई लग रही है या झूठ लग रहा है। देखो वीडियो बहुत आदमी बना रहे भाई, कोई किसी खेती पे बना रहा, कोई किसी खेती पे, कोई गन्ने की भी कह रहा सौ क्विंटल निकल रहा, कोई कह रहा एक सौ बीस क्विंटल निकल रहा। भाई देखो इतना नहीं निकलता, एक आधा खेत किसी को बड़ा बढ़िया निकल जा, एक आधा खेत हड़वा भी रह जा। औसत वही साठ क्विंटल का आता है भाई, साठ क्विंटल से ऊपर का औसत नहीं आता भाई गन्ने में। और उसमें आपकी लेबर भी है, खर्च भी है। तो भाई मैं मैं भी पॉपुलर में ये नहीं कहता भाई बहुत करोड़ों रुपए कमा दोगे आप, यही भाई पंद्रह बीस लाख रुपए अगर आप बाहर भी अपना काम कर रहे तो यहाँ से आप कमा सकते हो, कोई समस्या है नहीं इस खेती में। आप बहुत मोटी लूटने में इस चीज़ में कहता, लेकिन जितना आप गन्ने में कमा रहे पंद्रह सोलह हज़ार रुपये लगभग, वही पंद्रह सोलह हज़ार रुपये आप इसमें भी कमा सकते हो। अब वो आदमी तो भाई ज़्यादा कमा सकते हैं जिसके इनकम के स्रोत हो रहे हैं सौ परसेंट, या तो कोई प्राइवेट नौकरी कर रहा या सरकारी कर रहा या बाहर विदेश में काम कर रहा या भाई वो कुछ भी। एक तो आपको ज़मीन को ठेके पे नहीं देनी और आपकी ये डोल डाल काटने वाला मैटर भी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जब आप इसे अपनी खेती में लगा लोगे तो आपको इससे मोहब्बत हो जाएगी ज़मीन से। अगर आपको ज़मीन से भी मोहब्बत बढ़ानी, खुद भी बढ़ानी और अपने बच्चों की बढ़वानी मोहब्बत, तो भाई आप ऐसी खेती करो जो आपको आके अच्छा लगे। अगर आप ज़मीन ठेके पे दे दोगे तो आपकी मोहब्बत नहीं रहने की इस धरती से, आपके बच्चों को भी मोहब्बत नहीं रहने की, क्योंकि जब वो कभी खेत में आने के नहीं, और जब आप इस खेती को करोगे तो आपको मोहब्बत बढ़ जाएगी। आपको ऐसा लगेगा अगर मैं अपने खेत में जाऊँगा तो मैं वहाँ पानी दूँगा या खाद गिरूँगा कि मेरी इनकम बढ़ेगी वहाँ से, तो आपका मोहब्बत बढ़ेगी ऑटोमेटिक। इसलिए बेस्ट मॉडल है मेरे भाई। मैंने इस पर पूरी रिसर्च कर रखी है, पापा जी भी कर रहे भाई पच्चीस तीस साल से, मैं भी कर रहा हूँ अब आठ नौ साल से, तो भाई बहुत ही बढ़िया है। और जिस भाई को भी इस मॉडल को समझना, भाई मेरे पे फ़ोन भी करो, आप कमेंट बॉक्स में ही पूछ सकते हो। मैं तो ये कहूँगा अगर आप इसे करना चाह रहे खेती को, आप मेरे पास आओ, मेरे घर इस खेती को देखो, आपका मोस्ट वेलकम है। अगर आपकी समझ में आए तो इस खेती को करो, क्योंकि किसी भी खेती के बारे में आप खाली यूट्यूब से ना ये पता करो, आप उसे डायरेक्ट जाके ये देखो वो लाइव क्या होगा, उससे सीधा आप जाके मिलो उसे, ये देखो ग्राउंड पे क्या रिपोर्ट है इसकी। खाली से यूट्यूब के उससे ना चलो कि भाई यूट्यूब पे किसी ने बता दिया इतने लाख रुपए मिलते हैं तो मिलेंगे, नहीं मिलने के मेरे भाई। आप जाके इसे देखो, इसे बिल्कुल लाइव देखो जाके, इसकी हकीकत को ये मान के चलो खोद के देखो इसकी हकीकत क्या है, ये बिकता भी है, इसकी कहाँ डिमांड है, कहाँ इसकी मंडी है, कितना ये क्विंटल हो जाता है, कैसे ये बिकता है, कौन कौन सी इसमें फसल हो जाती है।
तो किसान भाइयों, आप इसे ये मान के चलो, अगर दो पाँच साल लगते हैं इसमें आप गेहूं की फसल भी ले सकते हैं, इसमें आप शुरू के साल गन्ना भी ले सकते हैं, एक साल एक साल पेडी हल्की हो जाएगी, पशुओं के लिए लिए चारा भी बो सकते हैं। तो भाई बहुत ही अच्छा ये मान के चलो प्लेटफार्म है ये उनके लिए। देखो आज मेरा मेन मकसद है जो आदमी बाहर काम कर रहे, जो घर में आ, आ नहीं पा रहे या किसी भी तरह की उन्हें परेशानी है, उनके लिए बेस्ट मॉडल है। मैं लिख के दे रहा हूँ, कोई समस्या नहीं आने की। उन्हें दो रुपये इकट्ठे मिलेंगे, उससे वो आदमी अपना प्लॉट भी ले सकता है, अपने बच्चों की शादी भी कर सकता है, किसी भी प्रकार की आर्थिक स्थिति से वो मजबूत हो जाएगा। मेरे भाई कमज़ोर नहीं रहने का, इस बात का मैं दावा कर रहा हूँ सच में दिल से, क्योंकि बहुत आदमियों के मैंने भी पेड़ लगवाए, उन्हें थोड़ी जानकारी दी या इसके बारे में कुछ बताया, तो वे मेरी बात से सहमत हुए और उन्होंने ये पेड़ लगाए और उन्हें भगवान की दुआ से फ़ायदा हुआ। देखो आप जब भी कोई काम करोगे तो आपको फ़ायदा होगा, नुकसान बिल्कुल नहीं होने का मेरे भाई, बिल्कुल भी। अगर आप दिल से कर रहे हो, उसमें पूरा अपना जी जान लगा रहे, तो आपको फ़ायदा होगा, नुकसान बिल्कुल नहीं होने का। तो भाई मेरी बात आपको कैसी लगी, कैसी मेरी जानकारी लगी और मेरी बात से आप कितने सहमत हो मेरे भाई। देखो आपके लिए वीडियो थी, खासकर जो बाहर जॉब कर रहे हैं या कारोबार कर रहे हैं, किसानों के लिए भी है भाई, जो अपना किसान बड़े किसान है, पचास बीघे के, तीस बीघे के या सौ बीघे के, उनके लिए भी बेस्ट मॉडल है भाई। वे भी ये मान के चलो बाहर की आमदनी, क्योंकि सौ दो सौ बीघे भी ज़मीन आज के टाइम में होना, वो भी भाई एक अपने आप में अलग ही ये मान के चलो पहचान मान लो या अपना एक गुरूर मान लो या कुछ ना कुछ है भाई। देखो सौ बीघे को मैं आज भी आज के टाइम में बहुत बड़ी बात मानता हूँ, मैं तो पचास को भी मानता हूँ, क्योंकि धरतियाँ घटती जा रही हैं, धरती बढ़ तो रही नहीं। जिसके पास पचास सौ बीघे धरती है वो भी इस मॉडल को आप अपना सकते हैं और अच्छा फ़ायदा कमा सकते हैं मेरे भाई। कैसी मेरी जानकारी लगी, कैसी मेरी बात लगी भाई, कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगता है जब आपके कमेंट आते हैं। और जिस भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए आप मुझे बताइए, मैं उसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा अगर पॉसिबल होगा। और जिस भाई को भी पॉपुलर की खेती कर रहे अगर वीडियो बनानी हो तो मैं उसके पास आके वीडियो भी बनाऊंगा भाई। देखो मेरा तो मेन मकसद ये है, कोई अगर अच्छी खेती कर रहा तो उसके पास मैं जाऊं और वीडियो बनाऊं और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इस खेती के बारे में रुझान हो या पता चले। देखो कुछ आदमी को पता भी नहीं था इस चीज़ के बारे में, अब यूट्यूब के ज़रिए या नेट के ज़रिए पता चलने लगा। तो भाई वीडियो बहुत लंबी होगी, इसलिए आगे फिर वीडियो बनाएंगे आपके लिए। और आप ये देख लीजिए कितने शानदार पेड़ है मेरे भाई, और बहुत अच्छा प्रॉफिट इन्होंने कमा दिया। देख लो सरकारी नौकरी वालों ने, देखो कितने शानदार पेड़ चल रहे। कैसी मेरी जानकारी लगी बताइए किसान भाइयों, धन्यवाद।